नमस्कार दोस्तों स्वाधत है आपका इस फुल कोर्स में और इस कोर्स में मैं आपको A to Z सीरीज लेकर आऊंगा वह भी वीडियो में वीडियो ज्यादा बड़ी नहीं होगी क्योंकि मैं वीडियो सीरीज में डिवाइड करूँगा क्योंकि यह वीडियो एक साथ पोस्ट करना मुश्किल है तो चलिए शुरू करते हैं आज के बैस शाल टूटोरियल सीरीज पार्ट वन और इस वीडियो में मैं आपको बेसिक क वो बता देता है आपको जैसे कि हम Linux में डायरेक्टरी बोलते हैं चीज को और चलिए शुरू करते हैं अभी किसी भी अगर डायरेक्टरी में जाना हो तो आपको CD कमांड लगा नहीं CD कमांड का मतलब होता है और चुरिया चिएज डायरेक्टरी तो आप में डैस्टॉप में अगया हूं तो मैं अब आपको बताता हूं की डैस्टॉप में मेरे कितनी फाइल्स है तो देख सकते हैं में डेस्टूप में तीन है एक तो फाइल सिस्टम है एक ट्रैश है और खूम है और मैंने यहां पर लगया और ले इस कमांड से आप लेख सकते है लेस आईफल ले से जो कि आपको लेस करने से नहीं दिखाई देगी और वापिस पीछे आने के लिए सीडी डॉट डॉट कमांड लगानी है जिस आप वापिस पीछे आ जाएंगे जहां पर थे वहाँ पर आ जाएंगे अब मैं आपको बताने जारा हूँ कि कैसे टैब की का यूज़ करके आप आप आटोमेट कर सकते हैं काम को तो जैसा कि देख सकते हैं मैंने आप पर लिखा सीडी और टैब की को दबाया तो टैब की से आटोमेटिक सिलेक्ट हो रहा है तो यह टैब की बहुत काम की चीज है चीजों को आटोमेट करने में और अब मैं आपको फाइल बनाना शिखाता हूं जैसे कि mkdi है तो यह एक फॉल्डर बन चुका है एक नाम से इस फॉल्डर में चलते हैं जैसा कि मैं बताया कि लिनेक्स में डायेक्टरी बोलते हैं तो मैं डायेक्टरी का प्रियोग करूंगा फॉल्डर की जगे तो इस कुछ नहीं था तो जैसे कि देख सकते हैं कुछ नहीं आया लस करने के बावजूगा अब इस डायेक्टरी को अगर रिमूव करना है तो आपको कमांड लगानी होगी आर्म आइफन आर्फ उस डायेक्टरी का नाम और यह फाइल रिमूव तो सुडो स्यू कमांड से आप स पर यूजर हो सकता है प्रिविलेज मिल सकता है और अब मैं बताता हूँ वा क्लियर कमांड के बारे में क्लियर कमांड टरमिनल को क्लियर कर देती है जैसे कि अब आपने देखा और जैसा कि आपने देखा clear command से terminal को clear किया जाता है अब मैं आपको बताता हूँ main eco command जो की message या फिर कुछ भी display कराने या string display कराने के लिए काम आती है तो जैसा कि आपने लेखा मैंने यहापे हुई लिखा और यहापे लगाया मैंने pipe or ls जैसा कि देख सकते हैं यह ls तो काम कर गया पर pipe काम नहीं गया तो semi column लगया तो दोंडों काम कर गया अभी मैं आपको इसका difference between बताता हूँ थोड़ी ही देर में एक दम deeply और जैसा कि देख सकते हैं मैंने समी कॉलम में लग गाया तो समी कॉलम में सब कुछ काम कर रहा है पर पाइप में नहीं किया ऐसा क्यों हो अभी मैं आपको बताता हूं तो जो पाइप है पाइप जो है वो पहली कमांड के मत्या नजार रखते हैं दूसरी कमांड को एक्जिक्यूट करता है पहली कमांड को नहीं एक्जिक्यूट करता है यह बात ध्यान लखें पर सेमी कॉलम जो है वो पहली और दूसरी दूनों करता है सबसे पहले पहली नंबर वाली हो करता है उसके बाद दूसरी नंबर वाली हो करता है और पाइप मैं जैसे की आप समझ गए होंगे कि क्या है दोनों में डिफरेंस अभी मैं आपको टी यूटिलिटी यूज़ करके बताता हूं तो उसमें त्व्छा से ज्यादा हो जाएगा तो चलिए टी यूटिलिटी यूज़ करते हैं इसमें टेक्स को ट्रिम करने के लिए काम आती है यह यहां मैंने लगा पाइप और यहां पे लिखा टी आर और मैंने लिख दिया हुआ हुआ है इसमॉल वाला हुआ है वो पूरे टेक्स्ट में से कहीं भी होगा ना हर जगे ट्रिम हो जाएगा एंडिंग में डबल कोट लगाना ज़रूरी है क्योंकि ब्लैंक नहीं छोड़ सकत इसने ट्रिम कर दिया है के पिटल एच और स्मॉल यूई को कहीं से भी कुछ भी ट्रिम करवा सकते हैं वो भी पूरे टेक्स्ट में से हैं अगर आप चाहें तो फाइल में से भी करवा सकते हैं कैट कमांड लगाकर तो इसके बारे में आगे बताऊंगा फाइल और एडब्लू के ऐसी डिप और वाकी चीज़ों पर भी लाऊंगा वीडियो पुल मिला के मैं तीन वीडियो लाऊंगा अगर सही रिस्पॉंस रहा तो मैं दस लाऊंगा नहीं तो तीन वीडियो में ही तैट सिट अब मैं आपको वेरियबल बनाना सिखाता हूं कि यह जो वेरियबल है वो आपको ऐसे बनाना है कि स्पेस नहीं देना है वेरियबल में इस बात का ध्यान लगना है variable को call कराने के लिए आपको लगाना है echo command और double quote उसमें dollar जो variable का नाम है उसको dollar के साथ लगाना है उसके बार में message display हो जाएगा अब मैं आपको बताता हूँ कि TR utility के बिना कैसे trim कर सकते हैं तो उसके लिए आपको use करना है curly braces double slash h double slash लगाने से ध्यान है कि अगर आप single लगाते हैं तो वह पहली occurrence को करेगा अगर आप double slash लगाते हैं तो वह हर जगे से उस चीज को remove कर देगा जैसे कि मैंने edge लिखा है तो edge को हर जगे से remove कर देगा अब यह एक वार single backslash से भी देख लेता है कि single backslash कैसे काम करता है Single Black randomized लगाने पर यह सिर्फ पहली occurrence ऌई जो आदिक पहली पहली बार जो चीज आ रही है उसको remove करेगा जैसे कि एच लिखा ए तो एच पहली बार पर आ रहा है वहाँ से remove करेगा next वीडियो किस पर लानी है अब suggestion में लिख सकते हैं और feedback देना ना भूले अगर मैं सभी रिस्पॉंस रहा तो मैं दस वीडियो जरूर लाऊंगा पूरी बैस्चल स्क्रिप्टिंग गुड़र एडवांस वीडियो होगी आज तोड़ा गला खराब है तो चलिए समाप्त करते हैं करते हैं